कि इंसानने पैसों को लेकि बहुत सारी तिन सेंगती है फूंग आइसे जगाप सालगा और इसको चिंता कई जाती है कि पैसे में बरबातन हो जाए यह सवास्त की चिंता बिल्जी तुम्हां स्वास्ट रहा हो जाएगा ले एक करोट की गाड़ी खरीद लेता है उसके इंजन नीर है या डीजोन गाड़ी है क्योंकि गाड़ियां है डीजिल डालें में डाल est from we gefallen टालेंगे इस दूसरे का चंज नहीं कर सकते कि कि उसका इंगे खराब हो जाएगा क्या कभी आपने यह सोचा है कि आपका बेस रूपी सरीर जो बहुत सा कीमती है कि इसमें डाल इस टंकी में डालने से पहले आपके मुझे जहर जाता है मतलब कि पान पुडिया गुटका सराफ सीरेट जू भी जाता है कि आपने कभी सोचा है कि इसकी टंकी खराब हो सकती है आपके किड़नी लीवर फेर हो सकते हैं कभी ने सोचा क्योंकि आपने इसमें दस लाख रुपे इंवेस्ट नहीं कि यह आपने बनाया रही है यह शरीर आपको भगवान ने दिया है तो सीफ कियमत भगवान ही उसकी जानते हैं इनसान न क्योंकि उसने पैसे दतलाग पजासतलाग एक रूट रुपे लगाया तो अपनी मेहनत के लगाया थी इसलिए उसको वह अनमोल दिखते हैं ना सरीर अनमोल नहीं दिखता है यह आपका सरीर व्यू उससे ज्यादा है करोनों की गाड़ी से भी जाता उसका इंजन दुबार सौक से खाते हैं चीजें जहता काम करती हैं आपके सरीर ली है अब कभी भी कभी टेस्ट कराना जाके आपके जो लीवरी वर हैं चेका के लिए धब्बे बड़े होगे कि या ब्राइब करते हैं या कभी भी आप अपनी पुडिया घुट का जो भी खाते हो उसको एक पानी में या ठील बगारा कुमिया हो यह आपको ध्यान रखना चाहिए इसलिए अपने स्वास्त का ध्यान रखें और इन चीजों को एकर और करने की कोशिद करें और छोड़ने की कोशिद करें एक सोचने वाली बात है बहुत अच्छी बात है गुलतारा हो मस्जित हो चर्च हो या मंदिर हो हम यहां पर आरोपिकर कभी नहें जाते हैं कि हम पूजा कते हैं खबाग्वान है कि लेकिन हम घर में पीगयर कीं जाते हैं जहां पे हमारे पिता उन रभाए बहले हैं शब लोगोथ आपको शम्मान देने वाले और शहारा देने वाले हैं आप से को लिए रखती होती है तो समझाने को सी करते हैं तो इन चीज़ों को आप दूर करें और अपने परिवार को श्रपोर्ट करें लेकिन जो आप कर रहे हो बहुत सारी लोग ऐसे हैं तारुपी के सारा जल्बा जाके इसको गाली दिया उसको गाली रिया तो यह गलत है जो आप मंदिर नहीं जा सकते हो मस्जीर नहीं जा सकते हो गुर्दवारा यह सकते चर्थ नहीं जा सकते हो तो घर पे कुझा जाते हो जहां पर आप से बड़े लोग रहते हैं वो किसी भगवान से कमने होते हैं च आपको आसरवाद देते हैं कि आपको अच्छा करो आसरवाद इसलिए नहीं देते हैं कि तुम जाओ के दाव रूपी ओजाके इसलिए इन चीजों को आपको ध्यान बरता चाहिए वाद फ्लीज कीप स्माइल इन यूर लाइफ हस्ते रहा मुस्कराते रो आपके सेहत का ध्य जादा रखो जो आपके लिए बहुत ज्यादा लाइफ में इंपॉर्टन्ट है